NH-707 पर तेज रफ्तार ऑल्टो बोलेरो से टकराने के बाद Airbag खुलने से बची चालक की जान। बोलेरो Driver के अनुसार करीब 80 की स्पीड से आ रही होगी ऑल्टो। Shillai सब डिवीजन के दो खस्ताहाल लिंक रोड पर भी सप्ताह भर में जा चुकी है 5 लोगों की जान। लिंक रोड पर Accident का कारण बदहाल सड़क पर लापरवाही समझा जा रहा है तो एनएच पर ओवर स्पीड से हो रहे हैं हादसे। चालकों के साथ साथ एमवी एक्ट के प्रति Police प्रशासन की लापरवाही पर भी सवाल उठा रहे हैं लोग। NH-707 पर रोनहाट व Shillai के बीच डबराह गांव के समीप आज Bolero HP seven one three double zero one से टकराई तेज रफ्तार Alto car HP zero eight five nine double six के Driver की जान बचने का कारण लोग Airbag खुलना बता रहे हैं। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार इस भीषण टक्कर के दौरान दोनों गाड़ियां एक दूसरे से काफी दूर जाकर रुकी और Airbag खुलने के चलते चालक बच गए। बोलेरो के Driver रविंदर सिंह की माने तो अल्टो कार की स्पीड 80 के आसपास रही होगी और टक्कर के बाद उनकी गाड़ी भी करीब सड़क से फुट पर उछलते हुए क्रेशबेरियर से जा टकराई। हादसे में हालांकि रविंदर घायल नहीं हुए, मगर ओवर स्पीड ऑल्टो के Driver को चोटें आई है और उन्हें इलाज के लिए Shillai हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। Accident के बाद डबराह नामक स्थान पर गाड़ियां हटने अथवा Police के आने तक 2 घंटे के करीब बड़े वाहनों की आवाजाही ठप रही। गौरतलब है कि इंडस्ट्रीज मिनिस्टर हर्षवर्धन चौहान के विधानसभा क्षेत्र Shillai में सप्ताह भर में 2 अन्य जानलेवा हादसे भी हुए हैं, जिनमें 5 लोगों की जान गई और 19 घायल हुए। शनिवार को अछोटी गांव के समीप हुए अल्टो कार Accident में जहां 3 लोगों की जान गई, वहीं 2 अन्य घायल हो गए थे। इसके बाद मंगलवार को घासन के समीप 19 यात्री लेकर जा रही महज 5 सीटर बोलेरो कैंपर खाई में गिरने से 2 लोगों की जान गई थी, जबकि 17 घायल हुए थे। लिंक रोड पर हुए इन 2 Accident का कारण जहां बदहाल सड़कें व चालकों तथा Police की एमवी एक्ट के प्रति लापरवाही लोग मान रहे हैं, वहीं एनएच पर हुई आज भीषण टक्कर का कारण ओवर स्पीड समझा जा रहा है। गौरतलब है कि करीब 1400 करोड़ की लागत से निर्माणाधीन हाटकोटी Shillai पांवटा एनएच के जिस हिस्से में काम पूरा हो चुका है, वहां लोग अक्सर ओवर स्पीड में चलते दिखाई दे रहे हैं।